नमस्कार, आज मैं आपको बताऊंगी ब्लाउज से जुड़ी हुई खास बातें और नाप लेके ब्लाउज का कैसे हमें कटिंग करनी है, हर साइज का ब्लाउज आप किस तरीके से निकालेंगे। तो देखिए, सबसे पहले तो आपको अपना कपड़ा देखना है कि अगर हैवी चेस्ट है तो आपको लेना है एक मीटर कपड़ा, और अगर नॉर्मल चेस्ट है जैसे छत्तीस, अड़तीस, बत्तीस तो आपको लेना है अस्सी सेंटीमीटर। तो कपड़े को पहले हमें डबल करना है। देखिए इस तरीके से काटने से पहले आपको इन बातों का ध्यान रखना है, कपड़े को पहले डबल रखेंगे। अब जैसे ब्लाउज है, अब आप किसी का ब्लाउज सिल रहे हैं तो कपड़ा बाद में छोटा पड़ जाए तो उससे पहले आपको पहले नाप लेना है। तो देखिए ब्लाउज के हुक हमारे खुले होने चाहिए, जो भी नए लोग हैं वो अच्छे से समझें, ब्लाउज के हुक खुले होने चाहिए। और इस तरीके से हमें अपने ब्लाउज को रखना है, खोल के अच्छे से इस तरीके से रखना है। अब देखिए यहाँ पे इसकी जो चेस्ट है वो है उन्नीस, इस तरीके से आपने रखा है तो देखिए उन्नीस इंच आ रही है। अगर आप इसको देखिए ऐसे रखेंगे तो जब आप बोलते हैं कि हमारा कपड़ा छोटा हो जाता है, आपके जैसा ही हम नाप लेते हैं, लेकिन नहीं, आप हमारे जैसा नाप नहीं ले पाते हो। देखिए अब इसको नापेंगे तो देखिए कितना हो रहा है, सत्रह इंच, इतना फर्क आ गया। तो देखिए इन बातों को आपको ध्यान रखना है कि जब भी आप ब्लाउज सिलेंगे तो उसको खोल के अच्छे से रखना है, उसको ऐसे करके इस तरीके से। अगर आप इसको ऐसे रखेंगे तो देखिए कितना हो रहा है, उन्नीस इंच। और अगर आप इसको ऐसे हुक लगा के और ऐसे रख रहे हैं तो देखिए छोटा हो जाएगा, क्योंकि जो भी आप गलतियां कर रहे हैं वो मैं आपको समझा रही हूँ। देखिए सत्रह इंच हो रहा है। तो इस तरीके से आपको पहले नाप लेना है। अब देखिए गले की बात करें तो अगर आप डीप गला बनाएंगे तो उसके शोल्डर आप अपने हिसाब से लेंगे साढ़े पाँच इंच, और अगर आप छोटा गला बना रहे हैं छह इंच या सात इंच का पीछे का, तो आपको छह इंच के शोल्डर लेने हैं। शोल्डर माने इसको आप इसको शोल्डर बोलते हैं या कुछ लोग मुड्डे भी बोलते हैं। तो देखिए इस तरीके से आपको नाप लेना है। तो देखिए यहाँ पे हम ये शोल्डर देख रहे हैं ना, ये डीप गला है तो दस इंच आ रहे हैं, तो इसके साढ़े पाँच इंच शोल्डर लिए तो ये यहाँ पे दस इंच हो रहा है। इस तरीके से हम शोल्डर का नाप लेंगे। तो देखिए यहाँ पे शोल्डर जैसे डीप गला है तो उसको देखिए ऐसे करके आप नाप लें अच्छे से। तो यहाँ पे दस इंच हो रहा है तो उसमें आपको एक इंच बढ़ाना है, तो आपको यहाँ पे जैसे इस तरीके से इस तरीके से आप जैसे ग्यारह इंच ले लेंगे तो ग्यारह का आधा करेंगे तो साढ़े पाँच इंच आएगा। अब देखिए लंबाई की बात करें तो किस तरीके से हमें ब्लाउज का नाप लेना है। देखिए इस तरीके से पीछे से लंबाई का नाप लेना है। तो देखिए यहाँ पे कितनी आ रही है लंबाई, साढ़े तेरह इंच। तो आप इसमें अपने हिसाब से लंबाई बढ़ाएंगे। अगर तुरपाई वाला है तो उसमें डेढ़ इंच लेना है। अगर आपको लग रहा है कि मैं छोटा कर देती हूँ ब्लाउज को तो आप नीचे की साइड दो इंच ले लें, छोटा ना हो। अगर आपका ब्लाउज बड़ा हो जाएगा तो उसको आप छोटा कर सकते हैं लंबाई में। अगर छोटा हो गया पीछे की साइड से वो ऊपर की साइड जाएगा तो वो आप उसको कैसे नीचा करेंगे। तो उसके लिए भी, भी एक आइडिया है कि जो हम तुरपाई करते हैं इसको खोल लें और इसमें अंदर वाली पट्टी लगा दें, तो इस तरीके से आप उसकी लंबाई बढ़ा सकते हैं। अब देखिए तीरे की बात करें तो कुछ लोगों को लगता है कि तीरा कहाँ कैसे निशान लगाना चाहिए। तो इसका भी देखिए इस तरीके से आप देख सकते हैं, इसको ऐसे खींच के देखें तो यहाँ पे कितना आ रहा है, तेरह इंच आ रहा है, तेरह इंच आ रहा है तीरा। तो इसमें आप एक इंच बढ़ा दें, चौदह इंच पे कटिंग करें। तो देखिए जैसे हमें पहले पीछे की लंबाई का नाप लेके अपनी जो पीछे की लंबाई है तो यहाँ पे देखिए तुरपाई वाला है, तो यहाँ पे हमें एक इंच अंदर की साइड दबाना है, आधा इंच ऊपर की साइड। तो पहले हम यहाँ पे डेढ़ इंच ले लेंगे, यहाँ पे हम ये डेढ़ इंच ले लेंगे। उसके बाद हम अपना निशान लगा लेंगे जो भी लंबाई है। तो जैसे हमें चौदह इंच लंबाई रखनी है तो चौदह इंच पे निशान लगा लेंगे। अब हम जैसे डीप गला बनाएंगे तो हम यहाँ पे साढ़े पाँच इंच लेंगे और जो भी हमारा फिटिंग का है उन्नीस इंच है तो साढ़े नौ इंच पे एक निशान लगा लेंगे इस तरीके से। और इसके आरोमल हम चेस्ट के हिसाब से लेंगे तो उन्नीस इंच है उसके हम आरोमल लेंगे छः इंच, दो इंच लेंगे हम गले की चौड़ाई। अगर आप गला अच्छे से बना लेते हैं तो ढाई इंच ले लें, इससे ज़्यादा चौड़ाई ना लें। चौड़ाई अगर ज़्यादा लेंगे तो कंधे गिरेंगे। अब देखिए डीप गला बना रहे हैं तो हम यहाँ पे आधा इंच लेंगे और इसको ऐसे गोलाई में कटिंग करेंगे। अगर हम यहाँ पे छोटा गला बनाएंगे तो उसके हम शोल्डर लेंगे छः इंच। देखिए बात को समझिए, अगर हम छोटा गला बनाएंगे तो छः इंच लेंगे शोल्डर, एक इंच लेंगे हम यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे हमारा फिर ढीला होना चाहिए। अगर डीप गला बनाएंगे तो यहाँ पे आधा इंच लेंगे, अगर छोटा गला बनाएंगे छः या सात इंच का तो एक इंच पे यहाँ पे आरोमल का निशान इस तरीके से लगाएंगे एक इंच पे। अब देखिए गुंजाइश, गुंजाइश हमें हमेशा ज़्यादा लेनी है, डेढ़ इंच की गुंजाइश ले लें, अगर कपड़ा कम है तो एक इंच की ले लें। तो इस तरीके से हमें निशान लगाना है। मैं हमेशा डेढ़ इंच की गुंजाइश लेती हूँ, क्योंकि कभी कभी तो हम देखते हैं ब्लाउज दे जाते हैं कि इसके नाप का सिलना, और वो भी उनका टाइट होता है, फिर हम भी उसी के हिसाब से सिल देते, फिर कस्टमर हम पे ही गुस्सा होते हैं कि नहीं आपने टाइट कर दिया है। तो हमेशा डेढ़ इंच की यहाँ पे गुंजाइश लेनी है इस तरीके से। अब गले की लंबाई आप अपने हिसाब से ले सकते हैं, लेकिन कुछ बातों का ध्यान रख के ही आपको ब्लाउज की कटिंग करनी है। इस तरीके से आप कटिंग करेंगे तो अच्छे से आप कटिंग कर लेंगे। तो देखिए हम यहाँ पे जैसे गले की बात करें तो दस इंच ले रहे हैं। तो देखिए यहाँ पे हमें चौड़ाई ज़्यादा नहीं लेनी है, यहाँ पे तो हम दो इंच या ढाई इंच की चौड़ाई रखेंगे, इससे क्या हमारे कंधे गिरेंगे नहीं। और नीचे की साइड हम यहाँ पे चौड़ाई बढ़ा सकते हैं तीन इंच इस तरीके से। अब यहाँ पे हमें ऐसे चौड़ाई बढ़ाई बढ़ाने के बाद अब देखिए यहाँ पे ऐसे गोलाई में ऐसे कटिंग कर लेंगे। जैसे नीचे की साइड अगर आप चौड़ाई रखना चाहते हैं, गले को थोड़ा सा चौड़ा रखना चाहते हैं तो इस तरीके से कर लें, अगर नहीं रखना चाहते तो इस तरीके से कर लें। और इसके बाद जब हम पहनते हैं तो गला अपने आप ही फैलता है। तो इस तरीके से आपको कटिंग करनी है। और यहाँ पे आपने पीछे का पल्ला लिया है चौदह इंच, तो यहाँ पे डेढ़ इंच अलग से और चौदह इंच अलग से है, तो इसकी जो पूरी लंबाई है वो कितनी है, साढ़े पंद्रह इंच। तो साढ़े पंद्रह इंच आपने पीछे की साइड लिया है, तो आगे की साइड आप कितना लेंगे, साढ़े सोलह इंच। आगे का पल्लर आपको साढ़े सोलह इंच लेना है। तो इस तरीके से आपको देखना है कि हमारा ब्लाउज निकल आएगा कि नहीं। देखिए इस तरीके से। तो आगे का पल्लर हमेशा आपको एक इंच ज़्यादा लेना है, क्योंकि उसमें तीरा लगेगा, प्लेट डलेगी। तो इसलिए आपको ये बात समझनी है कि पीछे के पल्लर से आपको आगे का पल्लर एक या डेढ़ इंच ज़्यादा लेना है और यहाँ से आपकी बाजू आ जाएगी। तो पहले आप कपड़े पे निशान लगाएं और उसको डायरेक्ट कैंची से ना काटें। उसके बाद आप देखें कि हाँ इसमें से ब्लाउज बन जाएगा, क्योंकि पहले से आप आगे और पीछे का पल्लर निकाल लेंगे फिर आपकी बाजू कैसे निकलेगी। तो पहले आपको कपड़े को देखना है कि किस तरीके से हमें ब्लाउज निकालना है। तो मेरा कहने का मतलब यही है कि किस तरीके से ब्लाउज का नाप लेना है और कपड़ा हमें देखना है कि इसमें से हमारा ब्लाउज बन जाएगा कि नहीं। जब हम दूसरे के ब्लाउज सिलते हैं तो हमें इस तरीके से ही कपड़े को देखना है और नाप कैसे लेना है ये भी मैंने आपको बता दिया, और जो गले की प्रॉब्लम है वो भी बता दी। और अगर आप यहाँ पे कॉलर वाला ब्लाउज बनाएंगे तो उसके शोल्डर आपको ज़्यादा लेनी है। तो पहले आपको शोल्डर का नाप लेना है, ब्लाउज का नाप इसमें नहीं चलेगा, इसमें शोल्डर का नाप चलेगा। अगर आप नाप नहीं ले पा रही हैं, ब्लाउज ही है, तो उसके लिए आपको चेस्ट के हिसाब से रखनी है शोल्डर। जैसे हैवी चेस्ट है, चालीस चेस्ट है तो उसके आपको आठ इंच के शोल्डर रखने हैं, छत्तीस चेस्ट है तो आपको साढ़े सात इंच के रखने हैं, अड़तीस चेस्ट है तो साढ़े सात इंच, इतना ही फर्क रहेगा। क्योंकि अगर हम शोल्डर छोटे रखेंगे कॉलर वाले ब्लाउज में तो वो कंधे चढ़ेंगे और उस ब्लाउज को हम पहन नहीं पाएंगे। और हाँ, किसी ने कहा था कि मेरा जो कॉलर वाला ब्लाउज है उसको मैं डीप गला और कॉलर हटाना चाहती हूँ। तो देखिए उसके लिए आप क्या करेंगे कि आपको पहले तो कॉलर को हटाना है, फिर बाजू को हटाना है, उसके यहाँ से शोल्डर कम करनी है। शोल्डर कम करने के बाद फिर आप गला पीछे का बढ़ा सकते हैं और कॉलर वाला ब्लाउज है तो इस तरीके से आप उसको डीप गला बना सकते हैं। तो देखिए मैंने आपको हर तरह से समझाया है कि आप अच्छे से ब्लाउज बनाना सीख जाएं। और हाँ, अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं और कुछ पूछना या सीखना है तो प्लीज़ नीचे कमेंट करें। अगर आप और भी ब्लाउज कटोरी वाले या सूट वगैरह सीखना चाहते हैं तो प्लीज़ आप हमारे चैनल में देख लें। वीडियो के नीचे हमारे चैनल का नाम आ रहा है Tailoring in Hindi चैनल, आप उस पर क्लिक कीजिए। उसके बाद ऊपर लिख के आएगा वीडियो, फिर आप उस पर क्लिक कीजिए तो पूरा चैनल आ जाएगा। तो आशा करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी है। अच्छी लगी है तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।